नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. मुख्यमंत्री nitish kumar शायद अब अपनी फैसले में ही फंसते हुए नजर आ रहे हैं। जी हां, आपको बताते चलें कि बाहुबली anand mohan की रिहाई को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar अपने ही घटक दल में एक बार फिर से बंधते हुए नजर आ रहे हैं। जहां एक तरफ anand mohan की रिहाई के बाद उनके ही घटक दल के कई लोगों का कहना है कि और भी जितने जो कैदी बंद हैं उन्हें भी रिहाई किया जाए। आपको बताते चले कि anand mohan जो है वो जी कृष्णैया के हत्या के मामले में उम्र कैद की उन्हें सजा थी, जिसके बाद वो अपने बेटे के सगाई में पैरोल पर छूटे हुए थे। जहां एक तरफ मुख्यमंत्री nitish kumar की जो सरकार है उसने ये फैसला लिया कि anand mohan सहित anand mohan सहित 27 कैदियों को अब रिहा किया जाए, जिसके बाद अब nitish kumar अपने ही महागठबंधन यानी अपने ही घटक दल में एक बार फिर से चर्चा का विषय बन गए हैं और एक बार फिर से nitish kumar अपने ही महागठबंधन के दल में घिरते हुए नजर आ रहे हैं। बाहुबली नेता और पूर्व सांसद anand mohan की रिहाई के बाद नीतीश सरकार पर दबाव बढ़ा है। मुख्यमंत्री nitish kumar की पार्टी जेडीयू के सहयोगी दल की अब सरकार पर दूसरे बंदियों को रिहा करने का प्रवेश डालने लगे हैं। महागठबंधन में शामिल भाकपा माले ने अरवल में भदासी कांड के बंदियों को भी रिहा करने की मांग कर दी है। मामले में नीतीश सरकार के खिलाफ 28 अप्रैल को patna में धरना प्रदर्शन का भी ऐलान किया है। बताते चले कि anand mohan समेत 27 बंदियों को रिहाई के लिए सोमवार को राज्य सरकार की ओर से अधिसूचना जारी की गई है। जानकारी के मुताबिक अरवल के भदासी कांड के बंदियों को रिहा करने की मांग को लेकर भाकपा माले के विधायक patna में सांकेतिक धरना देंगे। ये बंदी टाडा कानून के तहत जेल में बंद है। पार्टी का कहना है कि इन्हें गलत तरीके से फंसाया गया है। सभी 14 साल से ज्यादा सजा काट चुके हैं, इसलिए सोमवार को रिहा के लिए गए 27 बंदियों के साथ ही इनकी भी रिहाई होनी चाहिए। भाकपा माले को मीडिया प्रभारी ने बताया है कि इन 6 बंदियों को रिहाई की मांग को लेकर 28 अप्रैल को पार्टी के विधानसभा patna में धरना देंगे। भाकपा माले के विधायक महानंदन सिंह ने पिछले दिनों अरवल के चर्चित भदासी कांड में जेल के बंद 6 लोगों को रिहा करने की मांग को लेकर CM nitish kumar को पत्र भी लिखा था। महानंदन ने कहा था कि इस केस में 14 निर्दोष लोगों को फंसाया गया है। जन विरोधी टाडा कानून के खत्म होने के बावजूद उन पर इसके तहत मुकदमा चलाया जा रहा है। उन्होंने सभी टाडा बंदियों से रिहाई की मांग की। विधायक ने कहा है कि इलाज टाडा बंदियों की रिहाई की मांग की। विधायक ने कहा कि इलाज के अभाव में कई टाडा बंदियों की मौत हो चुकी है और कई की जिंदगी और मौत के बीच जूझ रही है। बताते चले कि हाल ही में नीतीश सरकार ने कार्य नियमों में बदलाव किया है। इसके तहत हत्या के विशेष मामले के दोषी को ताउम्र जेल में नहीं रखा जाएगा, उन्हें एक अवधि के बाद रिहा किया जा सकता है। तो जहां एक तरफ मुख्यमंत्री nitish kumar कार्य नियमों में बदलाव किए हैं और बदलाव के तहत बाहुबली anand mohan जो है अब वो रिहा होने वाले हैं, और तो अब वही भाकपा माले ने भी मुख्यमंत्री nitish kumar के खिलाफ प्रदर्शन जारी करने को कहा है। उन्होंने कहा है कि वो 28 अप्रैल को nitish kumar जो है नीतीश सरकार के खिलाफ प्रदर्शन जारी करेंगे और टाडा बंदी जितने भी जो लोग हैं उन्हें भी रिहा करने की मांग की जा रही है। तो वहीं दूसरी तरफ भाकपा माले का कहना है कि वो मुख्यमंत्री nitish kumar के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे और जितने भी टाडा बंदी जो कैदी हैं उन्हें रिहा को लेकर मांग करेंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहे News4Nation।